अस्सलामु अलेकुम आज हम इंस्टिंट रबडी बनाएंगे ये रबडी बस दस से बारा मिनिट में बनकर रेडी हो जाएगी काफी बार हम डिजर्ट्स मंगाते हैं जैसे माल पवा है गुलाब जामुन है या घर पर बनाते हैं या ओर्डर करते हैं लेकिन ये सारी चीजें रबडी के बगेर हमें अधूरी लगती हैं जले में भी रबडी के साथ बहुत अच्छी लगती हैं और कभी-कभी ऐसे ही सिर्फ रबडी खाने का भी मज़ा आता है अगर आपके घर पे गैस्ट आ गये हैं और आपके पास इतना टाइम नहीं है कोई डिजर्ट बनाने का तो तस मिनिट में ये रबडी बना ले इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रीडियंस की जरुवत नहीं है सारी चीजें किचन में मौझूद मिलेगी इंशाल्ला हमने एक बड़े से वोक को गरम करने के लिए रख दिया है हमने थोड़ा बड़ा यूज किया है डीप यूज किया है क्योंकि हम दूद को बॉइल करेंगे तो बड़ा पैन यूज करने से बाहर निकल कर दूद के गिरने का डर नहीं होता तो इसलिए थोड़ा सा अच्छा इस तरह से घी से ग्रीस करेंगे इससे एक तो घी का अच्छा फ्लिवर आ जाएगा रबडी में और दूसरा हमारा दूद जो है इस पे चिपकेगा नहीं वरना कभी-कभी दूद नीचे लग जाता है और जल जाता है फिर उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती हम इसमें दूद कब मिल्क पाउडर मिलाएंगे हम इंस्टन रबडी बना रहे हैं जो बस दसी मिनिट में बन जाती है तो इसे गाड़ा करने के लिए मिल्क पाउडर से बहुत ही help मिलती है इसका टेस्ट भी बहतर होता है ये creamy बनती है और साथ में जल्दी भी बनती है ऐसे रबडी को बनन है या अपने ही डालना चाहते तो भी टौर को सक्प कर दें इससे पहले डिजॉल्फ होने देंगे विए और्न करके हम कर दिया है हाई पर दूद को बॉयल करेंगे इस तरह से बीच भी च में चलाते रहेंगे दूद बॉयल होता है तब तब कुछ तैारियाँ करते हैं ले अगर इससे बड़ी वाली यूज़ कर रहे हैं तो बस दो स्लाइस करें, ब्रेड को हमें इस तरह रफली तोड लेना है और मिक्सर ग्राइंडर के जार में डाल कर इनका पाउडर बना लेना है, हमने ब्रेड को कट करके मिक्सर में ग्राइंड किया, इतनी दिर में दूद भी अच्छा सा पक गया है, तीन से चार मिनिट हो गये हैं, दूद को भी बॉइल होते, बस इसमें हम ब्रेड डाल देंगे, जो हमने रेडी किये हैं, ब्रेड डालने से रबडी का टेस्ट बिलकुल खराब नहीं होगा, इन फैक्ट किसी को पता भी नहीं चलेगा, कि आपने ये इंस्टेंट रबडी बनाई है, ब्रेड डाल कर, इसे हम दो से तीन मिनिट पकने देंगे, फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई रखा है, हमने हाई फ्लेम करके दो से तीन मिनिट पकाया, ये बिलकुल पॉफेक्ट है, रबडी जब थंडी होती है, तो बहुत गाड़ी हो जाती है, तो इस चीज का हमें यहाँ पर ख्याल रखना है, कि इसे बस दो से तीन मिनिट ही पकाना है, ब्रेड डालने के बाद, मिवियम टू हाई फ्लेम पर, ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है, हम अब शकर मिला हो जाएगी, हम इसमें से तकरीबन 4 टीबल स्पून डाल देंगे, और 2 टीबल स्पून बचा कर रखेंगे, रबडी में एक चीज का खास ख्याल रखना है, जैसे हमने आप से कहा, इसे बहुत ज्यादा नहीं पकाना है, बहुत गाड़ा ये पॉइंट पर नहीं करना है, क तो हमने ड्राय करके, कट करके रखें, 2 टीबल स्पून के आसपास काजू मी, जिनके हमने पीसिस किये हैं, थोड़े बादाम पिस्ते हमने अलग भी रखें हैं, ये हाफ टी स्पून इलाइची का पाउडर है, आप 3-4 इलाइचीओं को लेकर कूट कर इसमें डाल सकते हैं अगर पाउडर अवेलेबल नहीं है, हम इसमें केवडा एसेंस डालेंगे, जो रबडी की जान होती है, बस 3-4 बूंध हमने डाल दिया, इससे ज्यादा नहीं, वैसे अगर अवेलेबल नहीं है, तो आप इसमें थोड़ी केसर भीगा कर डाल सकते हैं, या फिर रोज का एस इसेंस भी डाल सकते हैं, वो भी दो से तीम बूल, फ्लेम को लो करके इसे हम एक साइट पर रखेंगे, जब तक दूसरी तयारी करेंगे, एक छोटे पैन को हमने गरम करने के लिए रखा है, उसमें जो बची वी दो टेबल स्पून शकर हम डाल देंगे, हम आपको ये एक स फ्लेवर फुल बनेगी, एक तो इसका कलर परफेक्ट आएगा, इसके कलर से ऐसे लगेगा, कि जैसे आपने रबडी को एक से दो घंटे तक पकाया है, और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा, बस कुछ चीजों का आपको ख्याल रखना है, इसे बनाने के टाइम, फ्ल चीज का हमें ख्याल रखना है, वो इसके कलर का और इसके पकाने के टाइमिंग का, शकर को सबसे पहले हमें मेल्ट होने देना है, इस तरह थोड़ा-थोड़ा चलाते रहेंगे, ताकि सब तरफ से अच्छा सा इवन कलर आए, शकर मेल्ट हो गई है, और थोड़ा-थोड़ इसका कलर चेंज हो गया है, बस जब हमें लगें के इस तरह थोड़ा-थोड़ा कलर चेंज हो गया है, यही पॉइंट पर हमें फ्लेम को बंद करना है, और बंद फ्लेम में ही इसे 10 सेकंड चलाना है, ताकि इसका कलर थोड़ा और बेटर हो जाए, बस इतना बेटर, इसे ज्यादा पकाकर Award। अगर ना कर दें अगर डाक हो गयाा तो इसे एडळ ना करें रबडी में वरना रबडी कड़ी हो सकती है तो बस यही चीज का खयाल रखना है अगर डाल देंगे लो फ्लेम पर रबडी पक रही थी, रबडी पर हमने पोर कर दिया ही ये, इसे इस तरह चलाएंगे, आप देखेंगे कि कुछी देर में बहुत ही प्यारा कलर आ जाएगा इसका, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा, बस जो चीज का हमने कहा है, उसका आपको ख्याल रखन कि जैसे ही हलकी गोल्डन शुगर हो जाए, कैरमलाइज होके, फ्लेम को बन करना है, और बन फ्लेम में ही इसे पकाना है, माशालला, प्यारा सा कलर आ गया है, अगर इस तरह थोड़ी थोड़ी शुगर नजर आती है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, बिलकुल लो फ्ले है, तो अगली बार जब आपके घर में गैस्ट आए, या आप गुलाब जामून, जलेबी, माल पुआ, इस तरह की चीज़ें खाना चाते हैं, तो साथ में ये रबडी को जरूर आड करें, इसकी फाइनल कंसिस्टेंसी देख लीजिए, आप देख रहे हैं कि ये बहुत ज थंडी हो चुकी है, हमने इसे फ्रिज में नहीं रखा है, सर्विंग दिश में डाल कर फ्रिज में रखेंगे, दो घंटी तक थंडा करेंगे और फिर इसे खाएंगे, तो आप देख सकते हैं किस तरह ये थोड़ी ही देर में थंडी होकर गाडी हो गई हैं, ये गाडी होक बिलकुल परफेक्ट रखेंगे